इस वीडियो में हम उन टॉप फाइव मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे जो नए प्लेयर्स रमी खेलते समय अक्सर करते हैं। नए प्लेयर्स जो पहली मिस्टेक करते हैं वो है लो प्रोबेबिलिटी सीक्वेंसेस के साथ खेलना।
लो प्रोबेबिलिटी सीक्वेंसेस के कुछ एग्जाम्पल्स हैं एंड और बिगिनिंग सीक्वेंसेस जैसे ए के, ए टू या अल्टरनेट कार्ड सीक्वेंसेस जैसे four and six, J and K etcetera, जहां सीक्वेंसेस बनने के चांसेस कम है क्योंकि केवल एक कार्ड इसे कंप्लीट करने में हेल्प कर सकता है।
यहां आपको जो चाहिए वो है ओपन एंडेड पोटेंशियल सीक्वेंसेस, जिसका मतलब है कि आप इसे दो कार्ड्स के साथ कंप्लीट कर सकते हैं, संभावना रख सकते हैं। जैसे सीक्वेंसेस रानी गुलाम, सत्ता अट्ठा, बादशाह बेगम एटसेट्रा।
आपके पास यहां अपनी सीक्वेंस कंप्लीट करने के ज्यादा चांसेस हैं और यदि नहीं है तो आपको हैंड ड्रॉप करना चाहिए और अपने लॉसेस को कम करना चाहिए। अब नेक्स्ट मिस्टेक की ओर चलते हैं।
ऐसे तो इसे डेवलप करना थोड़ा मुश्किल है, डिफिकल्ट है, लेकिन अपने लॉसेस को मिनिमाइज करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है मिडिल ड्रॉप का यूज।
और ये एक ऐसी मिस्टेक है जो मेरे जैसा एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी करता है। जब आप एक हैंड पर लगभग तीन चार राउंड खेल चुके हो और अभी भी अपनी प्योर सीक्वेंसेस नहीं बना पाए हो, या जब आप खेल चुके हो और देख सकते हो कि एक अपोनेंट ने लो पॉइंट कार्ड को डिस्कार्ड कर दिया है, तो खेल को छोड़ दें और मिडिल ड्रॉप करके चालीस पॉइंट का नुकसान उठा दें।
साथियों, अस्सी पॉइंट गंवाने से बेहतर है चालीस पॉइंट्स खोना। इसलिए साइंस पर नजर रखें। यदि आपने चार राउंड खेले हैं और उसके बावजूद आपको वो कार्ड नहीं मिला जिसकी आपको दरकार थी, जरूरत थी, और अगर आप देखते हैं कि कोई ओपोनेंट लगातार लो वैल्यू कार्ड्स को डिस्कार्ड कर रहा है, तो तुरंत मिडिल ड्रॉप कर दीजिए और बाद में फाइट के लिए वापस आ जाइए।
अगली मिस्टेक जो नए प्लेयर करते हैं वो है अपने अपोनेंट के मूव्स पर ध्यान ना देना। हम आपको बेसिक बातें बताएंगे, लेकिन इस विषय पर हमारे खास वीडियो देख के आप अपने अपोनेंट के कार्ड और मूव को ना केवल पढ़ना बल्कि और भी बहुत कुछ सीख सकते हैं।
junglee rummy में लास्ट डिस्कार्ड फीचर आपको ये ट्रैक करने में मदद करता है कि आपके ओपोनेंट ने, यानी सामने वाले खिलाड़ी ने क्या डिस्कार्ड किया। इसका इस्तेमाल करते रहें, उपयोग करते रहें, ताकि आप जान सकें कि स्ट्रेटेजिकली कौन से ऐसे कार्ड्स को डिस्कार्ड करना सही रहेगा जिसे अपोनेंट ने पिक नहीं किया हो।
अगली मिस्टेक जो बहुत से नए प्लेयर करते हैं वो ये नहीं जानते कि चार से ज्यादा कार्ड से भी सीक्वेंस बना सकते हैं।
दोस्तों, क्लासिक रमी कॉम्बिनेशन है, एक प्योर सीक्वेंस, एक प्योर या इम्प्योर सीक्वेंस का, और फिर इम्प्योर या प्योर सेट या सीक्वेंस के दो दूसरे ग्रुप्स यानी कि थ्री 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 और फोर कार्ड्स। लेकिन नए प्लेयर को यह रियलाइज नहीं होता है कि वो कार्ड के तीन या दो ग्रुप बना सकते हैं और गेम जीत सकते हैं।
मैटर सिर्फ ये करता है कि आपके पास एक प्योर सीक्वेंस है और दूसरी प्योर या इंप्योर सीक्वेंस भी हो सकती है। तो इस एग्जाम्पल की तरह जहां दो सीक्वेंसेस और एक सेट है, या फिर इसी तरह के केवल दो भी हों जहां एक प्योर सीक्वेंस एक दो तीन स्पेड का हो और दूसरा इंप्योर सीक्वेंस चौवा पंजा जोकर, सत्ता अट्ठा जोकर, दहला और गुलाम जोकर, इस तरह के हो।
अब हम फाइनल कॉमन मिस्टेक की ओर बढ़ते हैं जो नए प्लेयर अक्सर करते हैं, जो है अपने वाइल्ड जोकर को प्योर सीक्वेंस बनाने के लिए एक कॉमन कार्ड जैसे यूज ना करना।
वाइल्ड जोकर को जोकर और ओरिजिनल कार्ड दोनों के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, इसलिए इसका उपयोग प्योर और इंप्योर दोनों सीक्वेंस बनाने के लिए आप कर सकते हैं।
ज्यादातर प्लेयर वाइल्ड जोकर के पास वाले कार्ड्स को डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि इस बात के चांसेस अधिक होते हैं कि खिलाड़ी इन कार्ड्स के साथ अपनी सीक्वेंस नहीं बनाते हैं। लेकिन जब आपके पास अभी तक आपकी प्योर सीक्वेंस नहीं है पर आपके पास वाइल्ड जोकर है, तो आपको कॉमन कार्ड के रूप में वाइल्ड जोकर का उपयोग करके प्योर सीक्वेंस बनाने की कोशिश करनी चाहिए।
मैं इसे एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं। अगर वाइल्ड जोकर सत्ता है, नंबर सेवन है, तो चांसेस अधिक हैं कि दूसरे प्लेयर वो अट्ठा या छक्का डिस्कार्ड कर सकते हैं। इसलिए यदि आपके पास वाइल्ड जोकर है तो आप इसके साथ अपनी प्योर सीक्वेंस बना सकते हैं, जैसे एक सिक्स सेवन एट नंबर से या फाइव सिक्स सेवन या सेवन एट नाइन नंबर से।
तो दोस्तों, ये थी टॉप फाइव मिस्टेक्स जो नए प्लेयर्स रमी खेलते समय अक्सर करते हैं।
वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। प्लीज वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और junglee rummy से जुड़ी सभी अपडेट जानने के लिए बेल आइकन दबाएं।